हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं principles and objectives of impression making, जो कि पूछा जाता है यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, कभी-कभी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस भी पूछा जाता है, और as well as NEET MDS के लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। So let's start. First of all, अगर हम बात करें principles ऑफ impression making की, तो इसमें कुछ पॉइंट्स है जो कि इम्पोर्टेंट है, आप ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला point, tissues must be healthy before impression making. कोई भी इम्प्रेशन अगर हमें लेना है इम्प्रेशन मटेरियल से, तो टिश्यू पहले देखना है कि हेल्दी है कि नहीं है। अगर टिश्यू हेल्दी होगा तभी हम इम्प्रेशन लेंगे। तो पहला पॉइंट क्लियर है, टिश्यू हेल्दी होना चाहिए। दूसरा point, proper space must be provided for selected impression material. जब हम इम्प्रेशन लेते हैं तो जो ट्रे और टिश्यू के बीच में स्पेस होना चाहिए, ताकि जब मटेरियल हम डाल रहे हैं, जिससे इम्प्रेशन हम ले रहे हैं, उस वो ऑक्यूपाई कर सके। तो proper space must be provided for selected impression material. तो स्पेस हमें रखना पड़ेगा, वहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा स्पेस का। Then tray and impression material should be dimensionally stable, because tray अगर स्टेबल नहीं होगा तो इम्प्रेशन ढंग से नहीं आएगा। तो ट्रे स्टेबल होना चाहिए। जब हम इम्प्रेशन लेते हैं तो उससे पहले हम ट्रे लगा के देखेंगे कि एडिक्वेट स्पेस है कि नहीं, वो पूरा, अ, एरिया को कवर कर रहा है, रिज को कवर कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ट्रे डायमेंशनली स्टेबल होना चाहिए और साथ ही साथ इम्प्रेशन मटेरियल जो है वो भी स्टेबल होना चाहिए। Then for correct positioning of tray a guiding mechanism should be provided. Because क्या होता है, जब हम ट्रे को प्लेस करते हैं तो अगर हम लोग गाइडिंग मैकेनिज्म को ना फॉलो करें, अगर ऐसे ही डाल दे तो इम्प्रेशन पूरा रिकॉर्ड नहीं होगा। इसी वजह से अगर जब भी हम ट्रे को पोजीशन कर रहे हैं तो सबसे पहले अगर हम मैक्सिला की बात करें तो मैक्सिलरी में पहले एंटीरियर्स प्लेस करेंगे, देन पोस्टीरियर प्रेस करेंगे। ओके, तो guiding mechanism should be provided. मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको ये पूरा क्लियर समझाऊंगा कि कैसे इंप्रेशन लिया जाता है, कैसे डाला जाता है। Then you will understand very clearly. अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की कि impression should be adequately extended to include the entire basal seat area. मैंने बताया था जो भी इंप्रेशन हम लोग ले रहे हैं वो पूरा रिज को कवर करना चाहिए, एंटायर बेजल सीट एरिया को कवर करना चाहिए, एज डिक्टेटेड बाय लिमिटिंग और सपोर्टिंग स्ट्रक्चर। जितने भी लिमिटिंग स्ट्रक्चर है, मतलब लिमिटिंग स्ट्रक्चर के बियॉन्ड हम लोग जा नहीं सकते, तो लिमिटिंग स्ट्रक्चर तक हमें पूरा अपना ड-, जो इम्प्रेशन ट्रे है वो कवर होना चाहिए और सपोर्टिंग स्ट्रक्चर पे भी।
Then next point, a border moulding must be performed in harmony with anatomical और physiological limitations of oral structure. जब हम बॉर्डर मोल्डिंग करते हैं ग्रीन स्टिक कंपाउंड से, तो वो एनाटॉमिक और फिजियोलॉजिकल लिमिटेशन के पार नहीं जाना चाहिए। सिर्फ जितना एनाटॉमी है उतना ही रिकॉर्ड करना है और फिजियोलॉजिकल लिमिटेशंस जो हमारे होते हैं ओरल स्ट्रक्चर्स में उतना ही करना है। <clears throat> Then impression must be removed without damage to the oral structure. अब हमने impression ले लिया, अब हमें माउथ से निकालना है उसको, तो हमें ऐसे निकालना है कि वो टूटे ना, डायमेंशनली स्टेबल रहे, डिस्टॉर्ट ना हो, ऐसे हमें निकालना है। Then next point, tissue surface of impression and intaglio surface of the denture must be coincide. जब हम impression लेते हैं तो जो हमारा अंदर का सरफेस है, जो हमने, अ, impression जहाँ लिया है उसको बोलते हैं इंटैग्लियो सरफेस। वो सरफेस और जो हमारा टिश्यू सरफेस है वो एक जैसा मिलना जुलना चाहिए, एकदम मतलब कोइंसाइड होना चाहिए, तभी हमारा एक अच्छा impression कहलाएगा। ओके, अब बात करते हैं ऑब्जेक्टिव्स की। तो कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव्स हैं? तो सबसे पहला है रिटेंशन, दूसरा है stability, तीसरा support, चौथा प्रिजर्वेशन ऑफ residual structures, पांचवा एस्थेटिक्स। तो ये सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं हमारे, जो कि शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में भी पूछा जाता है और लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस में भी कभी-कभी पूछा जाता है कि ऑब्जेक्टिव्स बताइए। तो ये सबको एक्सप्लेन करना है, तो वन बाय वन हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले रिटेंशन की बात करते हैं। तो रिटेंशन क्या है यहाँ पे, तो डेफिनेशन देखते हैं रिटेंशन का। Dental prosthesis acting to resist the force of dislodgement along the path of placement. Retention मतलब ये नाम से ही पता लग रहा है, रिटेंशन मतलब रिटेन करके रखेगा। तो जब हम कोई भी डेंचर बना रहे हैं और हमने माउथ में प्लेस कर दिया, तो वो डेंचर वो रिटेन रहना चाहिए टिश्यू से, वो गिरना नहीं चाहिए नीचे, डिसलॉज नहीं होना चाहिए अगेंस्ट the force of, अ, जो हम लोग, अ, मैस्टिकेशन करते हैं या फूड खाते हैं जब हम लोग, तो वो गिरना नहीं चाहिए। तो सिंपल सी बात है, dental prosthesis acting to resist the force of dislodgement along the path of placement. जैसे हमने प्लेस किया तो उसके अगेंस्ट वो गिरना नहीं चाहिए, ओके, तो वो रेजिस्ट करेगा the force of dislodgement along the path of placement. तो ये हमारा रिटेंशन हुआ। अब related to forces that resist the force और gravity और एडहेसिवनेस ऑफ फूड या ओपनिंग ऑफ the jaw, तो इन सब के अगेंस्ट होना चाहिए। लाइक gravity है, मान लो मैक्सिलरी डेंचर की बात करते हैं, अगर मैक्सिलरी डेंचर लगा दिया मैक्सिला में, तो gravity क्या करेगा, उसको नीचे धकेलेगा, पर उसके अगेंस्ट वो retention देगा। एडहेसिवनेस ऑफ फूड, अगर कोई फूड ऐसा खा रहा है लाइक चॉकलेट खा रहे हैं, स्टिकी फूड खा रहे हैं, तो वो क्या करेगा, अगर वो डेंचर को नीचे गिराने की कोशिश करेगा तो वो, तो जब हम लोग ये फोर्स लगेगा, रिटेंशन लगेगा, तो उसके अगेंस्ट वो नीचे गिरने नहीं देगा। Then opening of the jaw, कभी-कभी क्या होता है जब हम ओपन करते हैं जॉ तो वो डेंचर गिर जाता है, because क्योंकि ओवर एक्सटेंडेड होता है, क्या पता रिटेंशन ना हो, तो उन सब की वजह से वो गिरना नहीं चाहिए, तो वो रिटेन करके रखना चाहिए, रिटेंशन होना चाहिए। फिर the process of obtaining denture retention begins with impression making. Retention तभी आएगा जब आप इम्प्रेशन जब स्टार्ट कर रहे हो, जब शुरुआत कर रहे हो इम्प्रेशन की, तभी अच्छे से लेना है इम्प्रेशन। तो process of obtaining denture retention begin with impression making, मतलब जब आप इम्प्रेशन ले रहे हो तब से ही शुरुआत हो जाती है रिटेंशन की। अगर आप पहले ही इम्प्रेशन अच्छा नहीं ले रहे हो तो रिटेंशन बाद में ढंग से नहीं आने वाला। अब कौन-कौन से फैक्टर्स हैं अफेक्टिंग रिटेंशन, ये इंपॉर्टेंट है। कौन-कौन से फैक्टर्स रिटेंशन को प्ले करते हैं रोल। तो एक है anatomic factors. पहले anatomic factors को समझते हैं। तो size of the denture bearing area, पहले साइज जो डेंचर हमारा बन रहा है उसका जो साइज है वो भी कहीं ना कहीं रिटेंशन में रोल प्ले कर रहा है। कैसे देखते हैं। Retention increases with increase in size of the denture. अगर आप डेंचर का साइज जितना उसका रिज है, प्रॉपर लिमिटेशंस है, लिमिटिंग स्ट्रक्चर्स है, अगर पूरा अच्छे से रिकॉर्ड करते हो, जितना एरिया है, स्ट्रेच बेयरिंग एरिया सारा, मतलब retention increases with increase in size of the denture bearing area जितना है, तो आपका रिटेंशन बढ़ेगा। जैसे average size of maxillary denture जो होता है वो 20 सेंटीमीटर स्क्वायर है और मैंडिबल का 14 सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो जो मैक्सिलरी डेंचर है जो आइडियली होता है वो उसका एरिया जो होता है वो 20 सेंटीमीटर स्क्वायर होता है और मैंडिबल का 14 सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। ये कभी-कभी एमसीक्यू में भी पूछा जाता है कि मैक्सिलरी डेंचर बेयरिंग एरिया कितना होता है, तो 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, और अगर मैंडिबुलर डेंचर बेयरिंग एरिया है तो वो 14 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये पूछा जाता है। अब ये मैक्सिला है तो ये पूरा एरिया जितना है, ये जो एरिया है वो 24 सेंटीमीटर स्क्वायर है, और जो मैंडिबल का अगर एरिया देखें पूरा तो वो 14, 14 सेंटीमीटर स्क्वायर है। ये एमसीक्यू में पूछा जाता है। अब बात करते हैं दूसरे फैक्टर्स की, टिश्यू डिस्प्लेसिबिलिटी। ये क्या समझते हैं? Tissues displaced during impression making will rebound during function and lead to loss of retention. इसका मतलब जब हम लोग इम्प्रेशन ले रहे हैं, अगर इम्प्रेशन लेते वक्त अगर टिश्यू डिस्प्लेस हो गया तो क्या होगा, जब हम impression निकालेंगे तो वो जो टिश्यू है वो तो रिबाउंड हो जाएगा, अभी प्रेस हुआ है वो तो फिर बाद में अपने पोजीशन पे आ जाएगा नॉर्मल। तो जब हम डेंचर बना के देंगे तो वो टिश्यू तो नॉर्मल पोजीशन पे आ गया, और हमने impression कैसे लिया था, प्रेस पोजीशन, कॉम्प्रेस पोजीशन पे लिया था, तो वो क्या होगा, retention खो देगा फिर। तो इसलिए बोल रहा है tissues displaced during impression making will rebound during function and lead to loss of retention. Okay, अब दूसरा फैक्टर्स बात करते हैं physiology फैक्टर। अब physiology factors में क्या होता है, the amount and consistency of saliva affect retention. मतलब अगर ज़्यादा सलाइवा होगा तो वो भी retention में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, और कंसिस्टेंसी, अगर थिक सलाइवा होगा तो वो क्या करेगा, डेंचर को नीचे गिरा देगा, retention नहीं देगा, थिन सलाइवा होना चाहिए। तो ये भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करता है, तो सलाइवा रोल प्ले करता है retention में। अब थिन और वाटरी सलाइवा है तो वो बेस्ट retention देगा, अगर सलाइवा हमारा थिन है और वाटरी कंसिस्टेंसी है तो वो बेस्ट retention देगा। अगर वही सलाइवा अगर वो थिक होगा और रोपी टाइप का होगा तो accumulates between the tissue surface और the denture and palate leading to loss of retention. तो थिक और रोपी सलाइवा retention को खो देते हैं। अब बात करते हैं अगर एब्सेंस ऑफ सलाइवा, किसी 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 पेशेंट में सलाइवा कम होता है, ज़ेरोस्टोमिया की कंडीशन होती है, तो उसमें क्या होता है, retention नहीं मिलता, ओके, और उसकी वजह से क्या होता है, इरिटेशन हो जाता है। जब पेशेंट कंटिन्यूस पहनता है और सलाइवा बीच में नहीं रहता टिश्यू और डेंचर के बीच में, तो इरिटेशन हो जाती है और सोरनेस हो जाता है of the denture bearing tissue. Okay, अब बात करते हैं दूसरा फैक्टर, physical factors. अब physical factors ये भी पूछा जाता है, S A Q short answer question में कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो physical factors जो होते हैं उसमें पहला है adhesion. Adhesion को समझने के लिए पहले समझते हैं physical attraction of unlike molecules to the other another. तो मतलब समझना यहाँ पे, यहाँ पे अनलाइक मॉलिक्यूल मतलब दो अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में जो अट्रैक्शन है उसे adhesion बोलते हैं। जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, जैसे टिश्यू है, सॉफ्ट टिश्यू है और ये डेंचर है, तो दोनों डिफरेंट है, टिश्यू अलग है, डेंचर अलग है, दोनों अलग मटेरियल है, उनके बीच में अट्रैक्शन हुआ तो वो adhesion कहलाएगा। वैसे ही अगर हम सलाइवा को ले लें और म्यूकोजा को ले लें, तो सलाइवा म्यूकोजा दोनों अलग-अलग है, सलाइवा अलग चीज़ है, म्यूकोजा अलग चीज़ है, तो दोनों के बीच में जो बॉन्ड है, जो अट्रैक्शन है, वो अनलाइक मॉलिक्यूल हो गया, अलग-अलग है, तो अट्रैक्शन जो हुआ वो adhesion कहलाएगा। ओके, adhesion दो अनलाइक मॉलिक्यूल के बीच में।
तो adhesion कैसे काम करता है? Adhesion is achieved by ionic forces. इन दोनों के बीच में आयनिक फोर्सेस लगता है, ये एमसीक्यू पूछा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। Ionic forces between the salivary glycoproteins और सरफेस एपिथेलियम और एक्राइलिक रेजिन के बीच में आयनिक फोर्सेस लगता है, तब वो काम करता है adhesion. अब ये तीन चीज पे डिपेंड होता है। एक तो close adaptation of the denture, अगर आपका डेंचर क्लोज एडेप्टेड है सॉफ्ट टिश्यू से तब तो adhesion बहुत अच्छा होगा। Then size of the denture bearing area, अगर साइज इंक्रीज होगा, मैंने बोला था आपको कि अगर साइज इंक्रीज हो, साइज अगर डेंचर का पूरा कवर करे तो रिटेंशन अच्छा देगा। और फिर टाइप ऑफ सलाइवा, अगर थिन सलाइवा होगा और वाटरी कंसिस्टेंसी होगा तो रिटेंशन बहुत अच्छा देगा। अब दूसरा फैक्टर बात करते हैं cohesion. Cohesion मतलब physical attraction of like molecule, यहाँ पे लाइक मॉलिक्यूल है। आपको अगर ये इसमें कंफ्यूजन होती है तो एक कॉमन सेंस ही याद रखना है, बात याद रखनी है कि cohesion, cohesion मतलब कॉमन, एक चीज याद रखो, cohesion मतलब कॉमन, ऐसे याद रखो, कॉमन मतलब दोनों मॉलिक्यूल एक मॉलिक्यूल जैसे ही होंगे, like molecules to one another, उनके बीच में जो अट्रैक्शन होगा वो cohesion कहलाएगा। जैसे आप देखो डेंचर बेस, अगर हम सलाइवा सलाइवा की बात करें, ये डेंचर बेस हो गया, नीचे म्यूकोजा हो गया और सलाइवा सलाइवा, मतलब अगर सलाइवा और सलाइवा के बीच में अट्रैक्शन है, मतलब दोनों कॉमन मॉलिक्यूल है, तो वो क्या कहलाएगा, cohesion कहलाएगा। ओके, तो occurs within the film of saliva and aid in retention. Okay, तो वो रिटेंशन कहलाएगा। Cohesion मतलब कॉमन, सलाइवा सलाइवा के बीच में अगर अट्रैक्शन हो रहा है तो वो cohesion कहलाएगा। ओके, नाउ तो अब समझते हैं as viscosity of saliva increase, अगर जो हमारा सलाइवा विस्कस हो जाए, मतलब ज़्यादा फ्लो ना हो, तो greater is the cohesion. Cohesion तो अच्छा होगा, अगर थिक है तो cohesion ज़्यादा होगा, बट एक प्रॉब्लम है, वेरी थिक और mucus saliva can physically push the denture out. अगर ज़्यादा थिक हुआ और म्यूकस सलाइवा हुआ तो वो क्या करेगा, डेंचर को नीचे गिरा देगा and resulting in loss of retention. तो ज़्यादा विस्कस भी नहीं चाहिए, cohesion कर देगा, मैं मान रहा हूँ cohesion कर देगा, बट क्या है वो थिक और है तो वो डेंचर को गिरा देगा। नाउ दूसरे फैक्टर्स की बात करते हैं interfacial surface tension की। अब interfacial surface tension क्या है समझते हैं इसको अच्छे से। डिफाइंड एज टेंशन और resistance to separation possessed by film of liquid between two well adapted parallel surface. मान लो दो सरफेस है, दो पैरेलल सरफेस है, उसके बीच में लिक्विड है मान लो, तो इनके बीच में जो अट्रैक्शन है इसको निकलने नहीं दे रहा, इन दोनों मट, इन दोनों मान लो प्लेट है, इन दोनों को निकलने नहीं दे रहा है, अलग होने नहीं दे रहा है, तो वो interfacial surface tension है, मतलब वो रेजिस्ट कर रहा है इसको सेपरेट होने से, अलग होने नहीं दे रहा है, तो वो अगर सिंपल भाषा में बात करें तो वो interfacial surface tension है।
It is depend on ability of the liquid to wet the surface. वो लिक्विड पे डिपेंड होता है, जैसे हमारा सलाइवा और डेंचर और म्यूकोसा है उसके बीच में जो सलाइवा है उस पर डिपेंड होगा। अगर हम लिक्विड की बात करें कोई, तो वो लिक्विड पे डिपेंड होगा कि वो कैसे पूरे सरफेस को वेट कर रहा है। ओके, जितना ज़्यादा वेट करेगा उतना ज़्यादा रिटेंशन होगा। So the wettability of the fluid is inversely proportional to the surface tension of the surface. तो यहाँ पे क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर सरफेस टेंशन और वेटेबिलिटी की बात करें तो ये दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर the wettability of the fluid is inversely proportional to the surface tension of the surface, तो ये एमसीक्यू में कभी-कभी पूछा जाता है कि वेटेबिलिटी और सरफेस टेंशन के बीच में क्या रिलेशन है, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ये दोनों। ओके, अब बात करते हैं डायग्राम की और डायग्राम से समझते हैं। Interfacial surface tension act only when the two glass liquid, जो कि इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन है और जो adhesion फोर्स है between the pellet other forming concave meniscus. आप समझिए यहाँ पे एक प्लेट, ये ग्लास स्लैब और ये एक ग्लास प्लेट है और इसके बीच में पानी है, तो जो इन दोनों के बीच में अट्रैक्शन है उसे बोलते हैं interfacial surface tension. ओके, यहाँ से समझ में आएगा। अब दूसरा फैक्टर्स है capillarity. So that quality or state which because of surface tension causes elevation or depression of the surface of the liquid that is contact with the liquid. जब हम लोग, तो ये मॉलिक्यूलर लेवल की बात है कि अगर जब सरफेस टेंशन लग रहा होता है तो वहाँ पे लिक्विड कैसे एक्ट करता है हमें दिखेगा नहीं, बट वो कैसे एलिवेशन और depression of the surface of the liquid के बीच में, सॉलिड के बीच में, तो वो कैपिलरी एक्शन कहलाएगा। जब हम लिक्विड को देखेंगे तो कहीं डिप्रेशन होगा, कहीं एलिवेशन होगा, मॉलिक्यूलर लेवल की बात है ये, तो वो भी कहीं ना कहीं रिटेंशन रोल प्ले करता है। अब बात करते हैं, so capillary, capillarity causes the thin film of saliva to raise or increase its contact with the denture base or mucosa. मतलब इतना तो समझ में आया कि कैपिलरिटी जो है causes thin film of saliva to raise or increase in contact with the denture base और म्यूकोसा, मतलब ये रिटेंशन कर रहा है। अब close adaptation of denture base to mucosa is important for capillarity to provide effective retention. तो यही चीज़ है, अगर क्लोज एडेप्टेशन जब तक नहीं होगा तो रिटेंशन नहीं आएगा। तो close adaptation of denture base to mucosa is important For capillarity to provide effective retention. अगर क्लोज एडेप्टेशन नहीं रहा तो कैपिलैरिटी एक्शन रोल प्ले नहीं करेगा, तो रिटेंशन नहीं होगा, इसी वजह से। दूसरे फैक्टर की बात करते हैं atmospheric pressure. अब atmospheric pressure का क्या रोल है? This can help resist dislodging force if the denture have an effective border seal. अगर पूरा बॉर्डर सील है, पोस्टीरियर पैलेटल सील एरिया, फिर पूरे लिमिटिंग स्ट्रक्चर अच्छे से सील है, तो रिटेंशन अच्छा आएगा। अब समझते हैं पहले इसको। अगर बात करते हैं डेंचर की, तो ये आपका डेंचर है, ओके। अगर हमने अच्छे से बॉर्डर सील किया है, पोस्टीरियर पैलेटल सील एरिया लिया है और इसके बीच में सलाइवा है और बाहर का atmospheric pressure है, तो जब पूरा बॉर्डर सील होता है, सब कुछ होता है, तो क्या होता है, जो अंदर का जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाता है as compare to outer pressure और atmospheric pressure. तो अगर मान लो एक एग्जाम्पल लेके चलो, अगर अंदर का प्रेशर यहाँ पे बहुत ज़्यादा है तो वो क्या करेगा, बाहर धकेलेगा इसको और डेंचर निकल जाएगा। बट अगर atmospheric pressure, बाहर का प्रेशर अगर ज़्यादा है और अंदर का प्रेशर यहाँ पे कम है, तो क्या करेगा, ये इसको पुश करेगा, ये पुश करेगा, पुश करेगा, इसको निकलने नहीं देगा बाहर। तो अगर atmospheric pressure इंक्रीज हो जाए अंदर वाले प्रेशर से, जो कि डेंचर और सॉफ्ट टिश्यू के बीच में जो प्रेशर है वो अगर रिड्यूस हो जाए, तो क्या होगा, डेंचर रिटेंशन अच्छा होगा। तो यही समझाने की कोशिश कर रहा है, मैंने सिंपल में आपको समझाया ये। Now gravity भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करता है, पर gravity का रोल प्ले होता है मैंडिबुलर डेंचर में, क्योंकि क्या होता है, मैंडिबुलर रिज होता है, हमने डेंचर लगा दिया तो डेंचर अब gravity है नीचे को धकेलेगा, तो वो क्या करेगा, डेंचर को नीचे मैंडिबल में पकड़ के रखेगा, नीचे फोर्स लगाएगा उसको। तो gravity रोल प्ले होता है मैंडिबुलर डेंचर में। So this natural force can aid in retention of mandibular denture, especially when there is more weight and other retentive forces or factors are marginal. अगर डेंचर का वेट ज़्यादा है तो वो नीचे पुश करके रखेगा उसको मैंडिबुलर रिज पे और नीचे गिरने नहीं देगा और ऊपर लिफ्ट होने नहीं देगा। तो gravity वहाँ रोल प्ले कर रहा है। अब एक आता है मैकेनिकल फैक्टर्स। अब मैकेनिकल फैक्टर्स को समझते हैं, ये भी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में कभी-कभी पूछा जाता है। तो यहाँ पे एक चीज़ आता है अंडरकट, ये पहले समझते हैं। अंडरकट, सपोज करो ये टूथ है मेरा, ओके, अगर तो ये वाला जो है अंडरकट, अगर मैं सिंपल भाषा में समझाऊं तो अंडरकट, सपोज मेरे को अगर रिटेंशन चाहिए, मैंने डेंचर बना दिया या फिर कोई क्राउन लगा दिया, कुछ भी लगा दिया, उसको ऊपर नहीं गिरने के लिए, मतलब अगर मैं सिंपल भाषा में समझाऊं तो अंडरकट is that space जो कि कोई भी प्रोस्थेसिस को बाहर आने नहीं देता है, रिटेन करके रखता है। Okay, so this is your undercut. यहाँ पे अंडरकट ये है, अगर मैंने यहाँ पे अगर कोई भी वायर लगाया, कुछ लगाया, तो वो ऊपर आने नहीं देगा इसको। ओके, that is undercut. तो मैंने सिंपल में समझाया आपको ताकि आप समझ सकें। So undercuts enhance retention because of resiliency of mucosa. अब इसमें बहुत सारे undercuts होते हैं, जैसे कि यूनिलैटरल ट्यूबरोसिटी undercuts, एक साइड अगर अंडरकट है तो वो भी काम करता है रिटेंशन में। Undercut in maxillary premolar area पे भी अंडरकट मिलता है। Then distolingual areas and lingual to the midline of mandible, वहाँ भी undercuts मिलता है। तो ये भी कहीं ना कहीं रिटेंशन रोल प्ले करता है। अब बात करते हैं डेंचर एडहेसिव्स की, ये भी कहीं ना कहीं रोल प्ले कर रहा है adhesion का। तो डेंचर एडहेसिव्स क्या होते हैं? These commercially available products enhance retention by increasing adhesiveness और कोहेसिव प्रॉपर्टी। तो ये जो आप डेंचर पे पाउडर देख रहे हैं, ये क्या है? एडहेसिव मटेरियल है। लाइक हम लोग जो फिक्सॉन यूज़ करते हैं फॉर रिटेंशन के लिए, वो एक फिक्सॉन पाउडर आता है, यहाँ पे लगाएंगे तो उससे वो रिटेंशन इंक्रीज हो जाता है। ओके, जिसका कभी-कभी रिज नहीं अच्छा रहता है तो वो रिटेंशन के लिए सही रहता है ये adhesive powders. Okay, so eliminating, अब ये काम कैसे करता है? ये एलिमिनेट करता है वॉइड्स को बिटवीन डेंचर बेस और बेजल सीट टिश्यू। तो ये काम कैसे करता है? अगर कहीं भी वॉइड्स होगा तो वो उसको भर देगा, तो जिसकी वजह से क्या होगा कि डेंचर एडहेसिव अपना काम रोल प्ले करेगा और वो रिटेंशन कॉज करेगा। अब दूसरा आता है सक्शन चैम्बर्स और डिस्क। अब ये क्या चीज़ है? ये क्रिएट करते हैं negative pressure in the palatal surface of the maxillary denture, thereby enhancing retention. अगर ये तब लगाया जाता है अगर जब होप नहीं है, मतलब रिटेंशन नहीं आ रहा है, तब हम लोग डिस्क लगाते हैं। या आप ये देख सकते हैं ये डिस्क लगा हुआ है, तो इससे क्या होता है, सक्शन क्रिएट होता है और नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से रिटेंशन मिलता है। ये चैम्बर है, चैम्बर भी बनाया जाता है फॉर रिटेंशन के लिए। <clears throat> अब बात करते हैं muscular factors की, तो ये भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करते हैं रिटेंशन में। तो देखते हैं, teeth must be positioned in the neutral zone between the tongue and the cheek. तो जब हम लोग टीथ अरेंजमेंट करते हैं डेंचर में, तो वो टीथ ऐसे अरेंज होना चाहिए, न्यूट्रल जोन में अरेंज होना चाहिए, जो कि टंग और चीक के एकदम न्यूट्रल जोन में आना चाहिए। जैसे कि सपोज करो ये मेरा डेंचर है, ओके, ये मेरा डेंचर है और ये मेरा फेशियल मसल्स है और ये मेरा टंग है। तो ये जो फेशियल मसल्स है और ये जो टंग है, तो ये एकदम न्यूट्रल जोन में होना चाहिए, ना इधर ज़्यादा होना चाहिए ना टंग के साइड ज़्यादा होना चाहिए, एकदम न्यूट्रल जोन में होना चाहिए, तब जाके आपका रिटेंशन सही आएगा।
दूसरा point, polished surfaces of the denture should be properly contour. जो पॉलिश सरफेस है, जो आउटर सरफेस है, टिश्यू के बाहर वाला सरफेस है, वो सरफेस पॉलिश्ड होना चाहिए। तो जैसे मान लो ये स्ट्रक्चर है, ये मेरा टिश्यू, ये मेरा डेंचर है, ये आउटर सरफेस है, तो ये जो सरफेस है, बाहर वाला सरफेस है, ये पॉलिश्ड होना चाहिए, ओके, और प्रॉपरली कंटूर में होना चाहिए, तब जाके आपका रिटेंशन आएगा। तीसरा point, denture bases must be extended to cover maximum area. तो जैसे यहाँ ये लिमिटिंग स्ट्रक्चर है, मान लो यहाँ लिमिटिंग स्ट्रक्चर, तो ये जो डेंचर है वो पूरा कवर होना चाहिए, ये पूरा कवर होगा तब जाके अच्छा रिटेंशन आएगा। तो denture base must be extended to cover maximum area. Occlusal plane must be at correct level. Occlusion जब हम लोग करते हैं, लाइक, अ, सपोज करो ये मैंने टूथ अपर वाला लगाया, ये लोअर वाला लगाया, तो जो अक्लूजल लेवल है वो एकदम करेक्ट पोजीशन पे होना चाहिए। वो अगर ऊपर नीचे किया, ज़्यादा वर्टिकल हाइट बढ़ा दिया, तो क्या होगा, रिटेंशन नहीं मिलेगा। ओके, नाउ बात करते हैं stability की। तो stability भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करता है। तो stability क्या है? The quality of removable denture prosthesis to be firm होना चाहिए, स्टेडी होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, to resist displacement of functional और हॉरिजॉन्टल और रोटेशनल स्ट्रेस। तो stability का एक काम है, अगर हमने डेंचर लगा दिया, अगर कोई भी हॉरिजॉन्टल फोर्स आया तो उसको लिफ्ट नहीं करेगा वो। अगर मान लो ये मेरा रिज है, मैंने इस पर प्रोस्थेसिस लगाया, ओके, ये मेरा टूथ है, मैंने प्रोस्थेसिस लगाया, तो कोई भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस अगर आया तो उसे लिफ्ट नहीं करना चाहिए, मतलब ये इस रिज पे स्टेबल रहना चाहिए, ओके, फर्म रहना चाहिए, स्टेडी और कांस्टेंट रहना चाहिए, ताकि वो कोई भी अगर हॉरिजॉन्टल फोर्स आए या फिर रोटेशनल फोर्स आए या फिर रोटेशनल स्ट्रेसेस पड़े तो वो मूव नहीं होना चाहिए वहाँ से, वो एकदम स्टेबल रहना चाहिए, ओके, तो वो stability कहलाता है। अब जैसे मान लो stability के लिए क्या-क्या चाहिए, एक गुड रिज हाइट चाहिए। मेरा ये डेंचर है, ये मेरा रिज है, बोन है, ओके, तो इसका जो हाइट है, ये जो हाइट है वो एडिक्वेट होना चाहिए, तब जाके रिटेंशन आएगा, क्योंकि यहाँ तक एक्सटेंड हो रहा है। अगर मैं यहाँ से फोर्स लगाऊँगा फिर भी ये नहीं मुड़ने देगा इसको यहाँ पे, और ये यहाँ भी नहीं मुड़ने देगा, तो हाइट ज़रूरी है। तो कोई भी चीज़ के लिए stability के लिए गुड रिज हाइट चाहिए ही चाहिए। अब यहाँ पे मैं डालूँगा, यहाँ पे इतना सा हाइट है, अब मैं प्रे-, यहाँ पे प्रेशर डालूँगा तो ये तो मूव हो जाएगा आराम से, तो इसी वजह से हाइट चाहिए सबसे पहले। और दूसरी बात है कि क्या-क्या फैक्टर्स है वो देखते हैं, तब हमें अच्छे से समझ में आएगा कि फैक्टर्स अफेक्टिंग stability. एक तो मैंने पहले समझा दिया vertical height of the residual ridge, अगर stability decrease with loss of vertical height, अगर आपकी वर्टिकल हाइट कम हो जाए तो stability चला जाएगा, फिर डिक्रीज हो जाएगा। दूसरा पॉइंट है quality of soft tissue covering the ridge, ये इंपॉर्टेंट है। अगर फ्लैबी रिज हुआ provide poor stability. Flabby ridge, suppose ये फ्लैब, मेरा फ्लैबी रिज है, मैं इसमें इंप्रेशन ले रहा हूँ, तो जब मैं इंप्रेशन लूँगा कॉम्प्रेसिव मटेरियल से तो वो उसको कॉम्प्रेस करेगा, इस मटेरियल को कॉम्प्रेस करेगा, इस टिश्यू को तो कॉम्प्रेस करेगा। जब मैंने निकाल दिया तो ये अपने फिर पोजीशन पे आ जाएगा, रिबाउंड हो जाएगा, और मेरा जब डेंचर बन के आएगा तो ये अच्छे से बैठेगा नहीं और वो निकल जाएगा, रिटेंशन भी चला जाएगा, stability भी चला जाएगा। इसी वजह से जब फ्लैबी रिज है उसमें इंप्रेशन हम लोग नहीं लेते हैं, उसमें दूसरी टेक्निक यूज़ करते हैं, उसमें प्लास्टर से इंप्रेशन लिया जाता है, हम लोग आल्जिनेट से नहीं लेते हैं, इंप्रेशन कंपाउंड से नहीं लेते हैं। ओके, तो फ्लैबी रिज होता है तो उसको हम लोग इंप्रेशन प्लास्टर से, अ, लिया जाता है उसका इंप्रेशन, नहीं तो ये से अगर लेंगे तो वो रिबाउंड हो जाएगा। फिर adaptation of denture to the tissue, close adaptation gives proper stability, यही चीज़ है, अगर क्लोज एडेप्टेशन होगा तो stability बहुत अच्छी रहेगी। फिर बात करते हैं अक्लूजल प्लेन्स की, should be oriented parallel to the ridge and should divide the inter arch space equally. अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, मान लो ये मेरा अपर आर्च है और ये मेरा लोअर आर्च है, तो जब अक्लूजन जो होना चाहिए वो इक्वा डिस्टेंस होना चाहिए, इसके बीच में मैक्सिलरी और मैंडिबल के बीच में एकदम इक्वा डिस्टेंस पे रहना चाहिए। अगर ये 5 सेंटीमीटर तो ये भी 5 सेंटीमीटर होना चाहिए इक्वा डिस्टेंस पे, तब जाके आपका जो, अ, stability है वो एकदम सही रहेगा। उसके बाद अब inclined occlusion plane will promote sliding forces and cause instability. अगर ये मेरा एकदम सीधा है, अगर ये स्लाइडिंग अगर मैं ऐसे बना दूँ तो स्लाइडिंग बना दूँगा तो क्या होगा कि वो स्लाइड करेगा और इंस्टेबिलिटी हो जाएगा, ठीक है ना। तो एकदम ऐसा नहीं रहना चाहिए, ये एकदम स्ट्रेट रहना चाहिए, पैरेलल रहना चाहिए और इक्वा डिस्टेंस रहना चाहिए। अब टीथ अरेंजमेंट, टीथ अरेंजमेंट जो होना चाहिए setting teeth in the balanced occlusion में होना चाहिए, in the neutral zone promote stability. अगर हमारा टीथ अरेंजमेंट अगर सही से नहीं है, अगर बैलेंस्ड अक्लूजन में नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है, उसकी stability चली जाएगी। Okay, then contour of polish surface, contour जो है पॉलिश सरफेस का should be harmony and functioning of the oral muscles to promote stability. अगर कंटूर सही नहीं है तो क्या करेगा, बकल मसल्स जो है उसको पुश करेगा, वो उसको, अ, stability बिगाड़ देगा। अगर टंग के साइड में ज़्यादा हमने बना दिया तो वहाँ टंग उसको प्रेस करेगा और वो उसकी stability चली जाएगी।
अब support की बात करते हैं। support क्या है समझते हैं। The resistance to the vertical forces of the mastication, occlusal forces और other forces applied in direction towards the basal seat tissue. मतलब ये वर्टिकल फोर्सेस है। अगर हमने मैक्सिलरी डेंचर की बात करते हैं, अगर हम लोग कोई भी फूड खा रहे हैं, मैस्टिकेशन कर रहे हैं, तो जो long axis of the tooth पे जो फोर्स लग रहा है, मतलब जो वर्टिकल फोर्सेस लग रहा है, वो उसको रेजिस्ट करेगा। So the resistance to the vertical forces of the mastication या फिर अक्लूजल फोर्सेस या other forces applied in direction towards the basal seat tissue, वो support कहलाता है। To provide adequate support, the denture base should cover as much as denture bearing area as possible. मतलब पूरा कवर करना है। अगर अच्छा support चाहिए तो पूरे डेंचर बेस जितना है उसको अच्छे से कवर करना है। This distribute the forces over a large area is known as snow shoe effect. ये एक एमसीक्यू आता है आपका। जितना हमने एरिया को कवर कर दिया और जो फोर्स डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है लार्ज एरिया में, उसको स्नो शू इफेक्ट बोलते हैं। इस फिगर से आपको समझ में आएगा। मैंने डेंचर बेयरिंग एरिया को पूरा अच्छे से कवर किया, ओके। अब कोई भी मैस्टिकेशन फोर्स आ रहा है या फिर हम लोग चबा रहे हैं खाना फूड, तो जो फोर्स है वो डिस्ट्रीब्यूट होता है, हर जगह डिस्ट्रीब्यूट होता है, ओके। तो वो कहलाता है आपका स्नो शू इफेक्ट। ये एमसीक्यू आता है। Then preservation of residual structures, हमें प्रिजर्व भी करना है रेसिडुअल स्ट्रक्चर्स को। तो preservation of remaining oral structures is vitally important to long term success of the denture. यही इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग ने अगर ओरल स्ट्रक्चर्स जो है, वाइटल स्ट्रक्चर्स है, अगर उसको प्रिजर्व किया तो हमारा डेंचर जो है वो सक्सेसफुल होगा, लॉन्ग टर्म सक्सेस देगा, लॉन्ग टाइम के लिए चलेगा। Accurate impression is important that place pressure only on stress bearing area and important for preservation. जो स्ट्रेस बेयरिंग एरिया है वहीं पे स्ट्रेस लगे तो सही है। अगर जो स्ट्रेस बेयरिंग एरिया नहीं है, रिलीफ एरिया, अगर वहाँ स्ट्रेस लगा दिया तो या तो पेशेंट को पेन होगा और वो डेंचर बदल पाएगा। तो स्ट्रेस कोशिश करना है कि स्ट्रेस बेयरिंग एरिया पे ही प्रेशर लगे, ओके, तो ऐसा डेंचर बनाना है, तब वो लॉन्ग टाइम के लिए चलेगा। अब बात करते हैं aesthetic, ये भी ज़रूरी है, aesthetic भी ज़रूरी है। तो जो डेंचर बॉर्डर्स होते हैं और जो फ्लेंज होता है, thickness are depend on the amount of residual ridge loss और वेरीज विद पेशेंट। सबका अलग अलग रहता है, किसी का थिक रहता है, किसी का थिन रहता है, तो वो डिपेंड होता है कि कैसा रेसिडुअल रिज है उस पर। अब रिड्यूसिंग और increasing the thickness of this area lead to poor aesthetic.
अगर मान लो रिज पतला है और हमने थिक बना दिया उसका, तो उसकी aesthetic चली जाएगी। तो ये चीज़ याद रखना है कि ज़्यादा भी रिड्यूस नहीं करना और ज़्यादा भी थिक नहीं बना देना है। तो border moulding ensure adequate thickness in the region. तो जब हम बॉर्डर मोल्डिंग करते हैं तो उससे ये पता लग जाता है कि थिकनेस कितनी होगी इसकी, इसलिए बॉर्डर मोल्डिंग बहुत ज़रूरी है। ओके, तो आई आई होप गाइज आप समझ गए होंगे पूरा। अगर जो चीज़ नहीं समझ में आया आपको प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूँगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको मेरे वीडियोस मिलते रहेंगे और आप ऐसे ही पढ़ते रहिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, because ये सब चीज़ मुझे मोटिवेट करते हैं और वीडियोस बनाने के लिए, और मैं ऐसे ही वीडियोस बनाते रहूँगा। Thank you guys.